आप सभी का स्वागत है success key98 में। और SSC CHSL का सेकेंड शिफ्ट का जो एग्जाम है वो आप सभी का हो चुका है और टोटल 25 में से 24 या 25 पूरे के पूरे जेन्युइन क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं। फर्स्ट शिफ्ट का भी मैंने पूरा क्वेश्चन आपको दिखाया, सेकेंड क्वेश्चन भी दिखाया और कुछ क्वेश्चन जो है एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं। तो हर एक क्वेश्चन को आप सभी ध्यान से देखो, क्योंकि सीजीएल के भी कुछ क्वेश्चन जो है एग्जाम में सीएचएसएल का रिपीट हो रहा है और इसका पूरा पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम के ऊपर जो है वो मिल जाएगा, जिसका डाउनलोड लिंक जो है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो मैं हमेशा बोलता हूं टेलीग्राम से आप सभी जुड़ जाना, ताकि आप वहां से जो भी कंटेंट दिया जाए उसका पीडीएफ आप सभी जो है वो डाउनलोड कर पाए। तो देखते हैं फटाफट आज क्या क्या क्वेश्चन आपके सेकेंड शिफ्ट में आया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन जो है हमारे सामने वो यह है कि लद्दाख में टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट है। बहुत जो 9-10 बोल रहे हैं या 2 डिस्ट्रिक्ट है बस, लेह और कारगिल। आपको मैंने नाम भी दिखा दिया है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये था कि लद्दाख में टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट है, तो आपके 2 हैं, पहला लेह और दूसरा आपका कारगिल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया है। 20 जनवरी को, 15 से 16 जनवरी को यह नियुक्ति हुई थी। मैंने करंट अफेयर में आप सभी को पढ़ाया था। रविंद्रनाथ महतो जो है वो झारखंड के लोकसभा जो है, लोकसभा बोल रहा हूं, वहां के विधानसभा के जो है वो अध्यक्ष स्पीकर बनाए गए हैं। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, कॉपर का एटॉमिक नंबर क्या है? यो है हमारा 29। और मैं कल भी बोल रहा था कम से कम 30 से 32 तक आप याद कर लो, रट लो, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, देखो ये क्वेश्चन आपकी सीजीएल में 2 बार रिपीट हुआ, दोबारा फिर आ रहा है। क्वेश्चन क्या है, जो किताब है एन एरा ऑफ डार्कनेस, इसके लेखक कौन है? तो मैंने सीजीएल में भी 2 बार रिपीट किया गया, फिर से पूछा जा रहा है। शशि थरूर जो है इस किताब के लेखक है। 2019 में जो शांति का पुरस्कार दिया गया, ठीक है, एग्जाम में यह नहीं पूछा गया था आपको किसको दिया गया, एग्जाम में यह पूछा गया था कि जिसको दिया गया था अबी अहमद को, वो किस देश के नागरिक है, तो वो इथोपिया के रहने वाले हैं। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन इस प्रकार था आपके एग्जाम में आज। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना जो है वो कब हुई थी? 1876 में। When was Indian Association was founded? In 1876। अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक क्वेश्चन आपका कंप्यूटर से भी बना है, प्रिंट स्क्रीन का शॉर्टकट की क्या है आपको बताना है, कंट्रोल प्लस प्रिंट स्कैन, ये आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने, यहां पर क्वेश्चन में डाउट है लेकिन मैंने आपको दोनों देकर डाउट जो है वो क्लियर कर दिया है। गौरी लंकेश अवार्ड किसको दिया गया है, सन मुझे याद नहीं है क्या दिया गया था, 19 की 20, अगर 19 वहां पर ऑप्शन में होता तो आपका आंसर क्या होता, यूसुफ जामिल और ऐसे रवीश कुमार, ठीक है, 20 वाला। अगला प्रश्न हमारे सामने है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस यह जो है वह कौन डिसाइड करता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य कौन तय करता है, ये आपको बताना है। तो देखो, हालांकि सभी जानते हैं केंद्र सरकार जो है वो इसको डिसाइड करता है, लेकिन प्रॉपर वे में देखें तो आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति यानी the cabinet committee on economic affair जो है वो आपका एमएसपी जो है वो डिसाइड किया जाता है इनके द्वारा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सत्य में जयते उपनिषद, उपनिषद जो है वो कहां से लिया गया, किस उन-, तो मुंडका। और ये क्वेश्चन मैंने आपको शाम को 4 बजे वाले क्लास में, देखो ज्यादातर क्वेश्चन सब करवाया हुआ है, सब करवाया हुआ है। जो 1500 क्वेश्चन का जीके और जीएस का पीडीएफ दिए थे ना, उसमें एक एक क्वेश्चन जो है करंट अफेयर को छोड़कर सब मिल जाएगा आपको अंदर। कॉपर का क्या है, ये क्या है, सब आपको उसके अंदर आप फाइंड करना, आपको एक एक क्वेश्चन दिखाई देगा उस 1500 3000 का जो मैंने पीडीएफ दिया था, 1500 जीके और 1500 क्या, 1500 आपका जीएस वाला। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कुमाऊं हिमालय जो किस नदी के तट पर स्थित है, तो सतलज नदी और काली नदी के ऊपर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, हीराकुंड बांध का स्थान किस नदी पर है, तो महानंदी नदी के ऊपर। ये कहां पड़ता है महानंदी, तो ये पड़ता है आपका उड़ीसा में, ये भी आप याद रखिएगा। यहां पर क्या पूछा है, location of Hirakud dam on which river, और आंसर क्या होगा आपका महानंदी रिवर जो आपका उड़ीसा में पड़ता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, यहां पर ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर पूछा गया है जो बारहवां फाइव ईयर प्लान था उसकी समय क्या थी, तो 2012 से लेकर 2017 तक आपके ऑप्शन में ये 110% देखने को मिला होगा। अगला प्रश्न देखो, ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है। ये क्वेश्चन सीजीएल के एग्जाम में 3 से 4 बार आया, फिर से पूछा गया है। एक बार पूछा गया था अमित शाह ने अभिकर्म युद्ध ग्रंथ, अ, जो है वो रिलीज किया गया था, वहां पर अलग-अलग टाइप से पूछ रहा है। आज क्वेश्चन को वही क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया कि करम युद्ध जो ग्रंथ है वो किस व्यक्तित्व पर आधारित है, तो हमारे देश के पीएम मोदी जी के ऊपर। ये क्वेश्चन सीजीएल में 3 से 4 बार पूछा गया, दोबारा फिर आज सीएचएसएल में रिपीट किया गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सुल्तान अजलान शाह कप किस देश में आयोजित हुआ है हाल फिलहाल में, तो मलेशिया में, ठीक है। और हां एक बात और, एग्जाम में अगर पूछ आपसे पूछ दे कि सुल्तान अजलान शाह जो कप है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है, तो आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे हॉकी से। यह भी याद रखना, एग्जाम में पूछा गया है इसके पहले कितनी बार कि सुल्तान अजलान शाह कप जो है वो किस खेल से संबंधित है, तो आप क्या बोलेंगे? हॉकी। अगला प्रश्न हमारे सामने, राष्ट्रपति भवन का निर्माण कब किया गया था? तो 1912 में स्टार्ट किया गया और 1929 में जो है वो समाप्त हुआ था। ठीक है, अब यहां पर पूछा गया किस वर्ष में संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकारों से हटाया गया था? 1978 में, 44वां अमेंडमेंट, याद रखिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। In which year right to property was removed from fundamental right, in which year बोल रहा है, तो वो सन कौन सा है आपका? 1978। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, पंचशील एग्रीमेंट जो है वो किस कंट्री के बीच में जो है वो साइन किया गया है? तो इंडिया और चाइना के बीच में आपके एग्जाम में बस यही ऑप्शन था और आपको यही मारकर आना था। और एक बात मैं बता दूं, आ, हो सके आने वाले एग्जाम में पूछ दे ये कब साइन किया गया था, तो 29 अप्रैल 1954 को जो है वो इंडिया और चीन के बीच में जो है वो पंचशील एग्रीमेंट जो है वो साइन हुआ था। ये भी आप सभी याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, यहां पर पूछा है आप सभी से व्हाट इज द वैल्यू, मान पूछा है अर्थ ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का, तो यहां पर 9.98 बहुत जन बोलेंगे, वो भी सही है, ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। यहां पर अगर मैं देखा जाए तो 6.67 into ten to the power 11 होगा, ठीक है, न्यूटन केजी, ये आप देख लीजिएगा। 9.98 भी सही है, लेकिन ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है कि एग्जाम में ऑप्शन क्या था, लेकिन एग्जैक्ट क्वेश्चन जो है वो हमारा एग्जाम में यही था। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश में ऊंट की शूटिंग होती है? तो ऑस्ट्रेलिया में, साउथ ऑस्ट्रेलिया में होता है, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कर्नाम मलेश्वरी को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था किस क्षेत्र में या किस क्षेत्र से जुड़ी हुई है? तो वेट लिफ्टिंग, भारत भारोत्तोलन, आप सभी को पता है बहुत बड़ा नाम है ये वाला कर्नाम मलेश्वरी। मलेश्वरी मैंने बहुत बार अपने क्लास में इनके बारे में जिक्र किया है, करंट अफेयर हो या शाम को 4 बजे वाला आपका टीसीएस वाला क्लास हो। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो 28 दिसंबर 1885 में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ब्राजील के राष्ट्रपति रात को 11:30 बजे, तो ये सब पॉइंट क्लियर है, जेर बोल्सोनारो राष्ट्रपति है, मुद्रा आपका रियल, राजधानी ब्रासिला। पुलेला गोपीचंद एकेडमी जो है वो कहां पर है? हैदराबाद में है। कहां पर है? पुलेला गोपीचंद, पीवी सिंधु के जो है ये कोच भी रह चुके हैं। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, नहीं ये हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन था, शायद एक क्वेश्चन और था हमारा गोपाला वाला, नहीं और क्वेश्चन था हमारे, वही तो बोल रहा हूं, क्वेश्चन और कहां गया। Vitamin, how many element, vitamin C में कितने एलिमेंट्स होते हैं? तो दो, कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन।
अगला प्रश्न हमारे सामने, पाला डायनेस्टी के फाउंडर कौन है? पाला वंश के संस्थापक कौन है? तो गोपाला। ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो टोटल मैंने 24 से या 25 क्वेश्चन पूरा का पूरा सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन मैंने आपके सामने रख दिया है। इसका पूरा पीडीएफ अभी आप जाकर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया गया है और जितने भी क्वेश्चन मिलेंगे थर्ड शिफ्ट के भी मैं आप सभी को देता रहूंगा। बीच में जितना भी एग्जाम आने वाला है कलेक्शन बस अपने पास रखते रहो, रिवीजन करते रहिए ताकि एग्जाम में ये पक्का आपको हेल्प करेगा, मतलब करेगा, ठीक है ना। क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक आप सभी कर दीजिएगा इस वीडियो के ऊपर।